हेलो दोस्तों, मैं हूं दीप्ति। मेरे चैनल DIPTI KITCHEN में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम rohu fish curry बनाएंगे। कुछ अलग मसाले इसमें मैं यूज़ कर रही हूँ। मेरे साथ वीडियो में लास्ट तक बने रहिए। तो चलिए रेसिपी स्टार्ट करते हैं। fish curry बनाने के लिए पैन को गरम करके मैंने इसमें दो बड़े चम्मच टू टेबलस्पून ऑयल इसमें ली हूँ। दो बड़े प्याज को इसमें स्लाइसेस में कट करके डाल देंगे। पहले से ही हमने मछली को फ्राई करके रखा है। मछली मैंने बहुत सारे वीडियो में फ्राई करना दिखाया है, तो आप वहाँ से भी जाकर देख सकते हो। जब तक प्याज गोल्डन ब्राउन ना हो जाए तब तक हम इसे फ्राई करते रहेंगे। जैसे ही प्याज ब्राउन कलर हो जाए इसमें हम देंगे लहसुन और हाफ प्याज को पंद्रह से सोलह लहसुन की कलियां और हाफ प्याज। इसमें मैंने मिक्सर में इसे पेस्ट बना लिया है, इसको डाल देंगे। इसके बाद इसे हम भुनेंगे थोड़ी देर के लिए, थोड़ी सी कलर चेंज हो जाए प्याज की तो हम भुनते रहेंगे। मसाले की थोड़ी सी कलर चेंज हो जाए तो इसमें हम डाल देंगे बाज़ार से लाया गया, मैं प्राइम कंपनी की यूज़ कर रही हूँ अदरक लहसुन का पेस्ट, इसमें एक चम्मच हम डाल देंगे। ये कोई भी मतलब प्रमोशन वीडियो नहीं है, मैं यूज़ कर रही हूँ इस मसाले को इसलिए बता रही हूँ। आप कोई भी ब्रांड की अदरक लहसुन भी ला सकते हो। तो इसे हम दे देंगे मसाले में। हर बार हम घर पे मसाले बनाकर यूज़ करते हैं, उसका एक अलग स्वाद आता है और इसका भी एक अलग टेस्ट आएगा। आप लोग इस तरह ज़रूर बनाइए और आप देखिएगा, आप इसी टाइप के ही हमेशा बनाएंगे। और अदरक लहसुन को देने के बाद हम थोड़ी देर के लिए मिला लेंगे ताकि नीचे से मसाला जल ना जाए। अब जब बोल रही थी कि स्पेशल मसाला मैं इसमें यूज़ कर रही हूँ तो हम इसमें अभी यूज़ करेंगे। अभी इसमें ऐड करेंगे हम नॉनवेज करी मसाला। बहुत ही टेस्टी लगती है, कोई भी नॉनवेज ग्रेवी में आप इसे यूज़ करो। बहुत ही टेस्टी इसकी जो स्मेल होती है तो वाह बहुत अच्छी लगती है। तो इसका एक पैकेट मैं इसमें पूरी तरह दे दूँगी, एक छोटी सी पाउच लाके इसमें हम दे देंगे। और बस सबको मिला के इसे हम फ्राई करेंगे, भुनेंगे, अच्छे से भुनेंगे। दो से तीन बार इसमें पानी ऐड करके हम अच्छे से भून लेंगे। ठीक है, इसमें विनेगर वगैरह रहता है ज़्यादा दिन तक स्टोर रहने के लिए, तो खट्टापन के लिए मैं इसमें टमाटर भी यूज़ नहीं कर रही हूँ, कुछ भी नहीं चाहिए। तो आप घर पर अदरक लहसुन का पेस्ट भी बना सकते हो और non veg fish non veg curry masala ला के कोई भी ब्रांड का आप इसमें यूज़ कर सकते हो। मैं प्राइम कंपनी की लाती हूँ स्टार्टिंग से, तो मुझे ये पसंद है तो मैं इसे यूज़ करती हूँ। तो आप कोई भी ब्रांड का लाइए, कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। बस आ, आप इसे यूज़ करके अपनी जो फ़िश आप उसे एक अलग तरह बना सकते हो, एक अलग टेस्ट ला सकते हो इसमें। जैसे आपको लगेगा कि आप बाहर से लाए हो या फिर कोई गेस्ट आ जाए घर में या फिर छोटा मोटा पार्टी रख रहे हो, तो इस मसाले को आप ज़रूर यूज़ करना। मैंने चिकन भी बनाया है तो मैं दे दूँगी आई बटन में। चिकन भी मैंने नॉनवेज करी मसाले में बनाया है और वो भी बहुत प्यारा लगता है, बहुत टेस्टी लगता है। तो आप लोग इस मसाले को ज़रूर ट्राई कीजिए। तो मसाले को हम तीन से चार बार मतलब पानी ऐड करके अच्छे से भुनेंगे तो ही इसकी टेस्ट अच्छी तरह आएगी। मसाले अच्छे से भुनने के बाद इसमें हम पानी ऐड कर देंगे। मैंने इसमें एक ग्लास और हाफ ग्लास से थोड़ी सी कम पानी दी हूँ। आप लोग को जितनी ग्रेवी चाहिए आप उसी हिसाब से इसमें पानी देना। और मैं कम पानी दी हूँ क्योंकि मुझे थोड़ी सी थिक वाली ग्रेवी चाहिए। तो आप देखिए मैं बाद में थोड़ी सी पानी इसमें ऐड की हूँ और मिक्स करके इसे उबाल आने तक हम वेट करेंगे। स्वाद के अनुसार। तो नमक देने के बाद मैं इसमें थोड़ी सी रेड चिली पाउडर ऐड करूँगी तीखापन लाने के लिए। आप लोग को अगर तीखा ज़्यादा पसंद नहीं है आप मत डालिए, पर मैं यहाँ पर थोड़ी सी डाल रही हूँ।
बस और कोई भी मसाला इसमें ऐड नहीं करेंगे। इसके बाद हम गरम मसाला दे देंगे इसमें। और उबाल आने के बाद जितनी फिश हमें ऐड करना है हम ग्रेवी में ऐड करते जाएंगे। बस ये समझ लो कि हमारी जो रेसिपी है वो अब लगभग रेडी है। तो सारे फिश को हम एक एक करके ग्रेवी में डालते जाएंगे। और इसे दो से तीन मिनट के लिए हमें इसे उबलने के लिए छोड़ देंगे। फिश थोड़ी सी सॉफ्ट हो जाए तो पलट देंगे। मैंने आकर यहाँ पे पलट दिया था। और ऊपर से धनिया के पत्ते से हम गार्निशिंग कर लेंगे। और मैंने थोड़ी सी कस्तूरी मेथी भी इसमें डाला है। और अच्छी जो टेस्ट होती है और जो स्मेल होती है वो दोनों ही बहुत अच्छी आएगी। आप लोग इस रेसिपी को ट्राई ज़रूर करना। अब मैं पूरी गारंटी के साथ कहती हूँ आप सबको बहुत पसंद आएगी।
अब हमने गैस को ऑफ कर दिया है। अब आप खुद ही देखिए आप लोग को इसकी लुक कैसी लग रही है। मुझे तो बहुत अच्छी लग रही है, खुशबू भी बहुत अच्छी आ रही है। आ, आप लोग अगर वीडियो को पसंद किए होंगे, अगर आप लोग को वीडियो पसंद आई होगी तो वीडियो को एक लाइक कर दीजिए और अपने फ्रेंड्स रिलेटिव्स के साथ
इस वीडियो को शेयर कीजिए ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के पास ये वीडियो, ये रेसिपी पहुंच सके।
अपने फेसबुक, व्हाट्सएप स्टेटस में आप शेयर भी कर सकते हो इस वीडियो।